हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप सभी का फिर से स्वागत है Vacancy Era Education में। तो दोस्तों आज मैं काफ़ी अच्छी वैकेंसी के ऊपर बात करने वाला हूँ। राजस्थान जहाँ से भर्ती निकली हुई है और राजस्थान जूनियर इंजीनियरिंग की आई भर्ती, काफ़ी लोगों का हुआ इंतज़ार ख़त्म। तो दोस्तों तैयार हो जाएं, एक हज़ार से अधिक पद हैं और वैकेंसी काफ़ी अच्छी है। इसमें सभी स्टूडेंटों को मौका मिलने वाला है। साथ ही और इसमें आपकी जो ट्रेड होगी उसके रिलेटिव या उसके अनुसार आप सभी इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों आज तैयार हो जाएं, 18 से 40 वर्ष या इससे अधिक तक के छात्र छात्राएं पूरे नोटिफिकेशन के साथ चर्चा करेंगे, सिलेबस के ऊपर चर्चा करेंगे और फॉर्म कैसे भरेंगे ये भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों मैं इसकी ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक भी आपको प्रोवाइड करवाने वाला हूँ और साथ ही राजस्थान अधिनियम एवं मंत्रालय सेवा चयन आयोग की भर्ती जो निकली है, जे ई एच जे ए ई इनकी और जूनियर इंजीनियरिंग की भर्ती है, तो आप तैयार हो जाएं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले सभी स्टूडेंटों को बता दें, अगर आप इस पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, आने वाले लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आप प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों पूरा वीडियो अंत तक देखें, मैं पॉइंट वाइज सारी बातें क्लियर करवाऊंगा। पोस्ट एक एक पोस्ट का पूरा विवरण यानी कि पूरा वीडियो आपको देने वाला हूं और उसके जरिए आपको मैं बताने वाला हूं। जैसे कि दोस्तों आप यहां पे देख रहे हैं हमारे चैनल के तहत और इसके अकॉर्डिंग मैं आपको बताने वाला हूं। यहाँ पे Vacancy Era Education के द्वारा आप सभी को RSMSSB requirement यानी कि राजस्थान अधिनियम एवं मंत्रालय सेवा चयन आयोग के ने जूनियर पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। दोबारा जूनियर पदों के जूनियर और डायरेक्टर रिक्वायरमेंट एग्जाम के अनुसार इसमें आप लोगों को पदित यानी चयनित किया जाएगा। योग्य इच्छुक उम्मीदवार जो जूनियर इंजीनियर के लिए नौकरी करना चाहते हैं, पदों के लिए ऑफिशियल वेबसाइट, जहां से ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप अच्छे से देख पा रहे होंगे। अगर आपको इसके बारे में पता है या नहीं है तो मैं दोस्तों आपको इसका लिंक नीचे प्रोवाइड करवा दूंगा। साथ ही आप इसे आवेदन कर सकते हैं 4 मार्च से। अभी ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है, लागू हुआ है, अभी ये आवेदन नहीं हुआ और 2 अप्रैल तक आप इसमें स्वीकार कर सकते हैं, यानी कि आपके पास एक महीने का टाइम होगा। एक महीने के भीतर भीतर आप इसमें फॉर्म फिल कर सकते हैं। अभी तो बस एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है, पोस्टों के बारे में महत्वपूर्ण जारी के जानकारी दी आपको और ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया के बारे में बात की है। ऑनलाइन आवेदन की शुरुआत 4 मार्च से होने वाली है। अभी तक पूरा फरवरी पड़ा है, इसके बाद मार्च आने के बाद 4 मार्च से 2 अप्रैल तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। इसी दौरान हम आगे बात करें तो दोस्तों महत्वपूर्ण तिथि की हमने बात कर ली और इसके अनुसार हम आगे इसकी जानकारी दें आपको। तो यहाँ पे रिक्त पदों की बात करते हैं, यानी कि पोस्टों की जानकारी सबसे पहले आपको देते हैं। जूनियर इंजीनियरिंग की पोस्टें हैं, क्वालिफिकेशन के अनुसार आपको 1054 पदों पे जानकारी यानी कि जो मिलेगी, कौन सी पोस्ट है आपके लिए, तो आप ये भी यहाँ से देख सकते हैं। PWD डिपार्टमेंट, तो यहाँ पे सिविल्स ग्रेजुएट वाले स्टूडेंट जिनके पास बीटेक है, सिविल्स डिपार्टमेंट है, दो सौ छिहत्तर पदों पे आप आवेदन कर सकते हैं। सिविल डिप्लोमा वाले स्टूडेंट सिक्सटी नाइन पे आप आवेदन कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल्स ग्रेजुएट वाले बीटेक वाले स्टूडेंट उनतीस पोस्टों पे, जबकि इलेक्ट्रिकल डिप्लोमा वाले स्टूडेंटों की पोस्टें सिर्फ छः हैं। और इसमें आगे बात करें डिपार्टमेंट ऑफ वाटर रिसोर्स, तो इसमें आपको सिविल ग्रेजुएट छात्रों के लिए एक सौ वन फोर नाइन के आसपास है और सिविल डिप्लोमा वाले तीन सौ सात पोस्टें हैं। तो इसी दौरान इलेक्ट्रिकल्स ग्रेजुएट वाले स्टूडेंटों की बात करें तो दोस्तों इसमें दो पोस्टें हैं, जबकि इलेक्ट्रिकल ग्रेजुएट वाले स्टूडेंटों की चार पोस्टें हैं। पब्लिक की हेल्थ डिपार्टमेंट यानी कि पब्लिक की हेल्थ डिपार्टमेंट की बात करें तो दोस्तों ये सिविल के अंदर छियासठ पोस्टें हैं, जबकि डिप्लोमा वाले स्टूडेंटों की सिक्सटी नाइन पोस्टें हैं। Rajasthan state agriculture marketing board के अनुसार बात करें तो सिविल ग्रेजुएट फाइव नाइन पोस्टें हैं और सिविल डिप्लोमा वाले स्टूडेंट पंद्रह पोस्टें हैं। इसी दौरान दोस्तों आप अपनी पोस्ट यानी कि जो हम बात कर रहे हैं इसके अंदर वो है डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट और पोस्ट। पोस्ट किसके अनुसार होगी? क्वालिफिकेशन के अनुसार। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें आपको ध्यान रखनी होगी। इसी दौरान आवेदन शुल्क महत्वपूर्ण होता है, सभी स्टूडेंटों के सवाल होते हैं आवेदन शुल्क क्या होगा। तो आवेदन शुल्क की बात करें, जनरल कैटेगरी चार सौ पचास रुपये देना होगा, जबकि ओबीसी को तीन सौ पचास रुपये देना होगा, यानी कि सौ रुपये कम कर दिए इस बार। S C S T category की बात करें तो दो सौ पचास रुपये हर बार किसी भी वैकेंसी में निकलती है। तो दोस्तों राजस्थान से हमेशा S C S T category को दो सौ पचास रुपये ही देना होता है। तो इस बार फिर से एक और अच्छी खबर है कि दो सौ पचास रुपये S C S T categories को देना होगा। अब सवाल ये होता है कि अगर आप अदर स्टेट से हैं, जैसे हरियाणा से हैं, मध्य प्रदेश से हैं और अदर्स महाराष्ट्र से हैं, गुजरात से हैं, अगर आप इधर बिहार से हैं तो इन स्टेट से हैं, आप आवेदन करना चाहते हैं तो दोस्तों आप लोगों को इन चीज़ों का बेनिफिट नहीं मिलेगा, आप सीधा जनरल कैटेगरी में चुने जाएंगे। अगर आप अदर स्टेट के छात्र छात्राएं हैं तो आपको जनरल कैटेगरी में चुना जाएगा और उसके अनुसार आपको पेमेंट देना होगा। तो इसमें थोड़ा ध्यान रखें, ऑनलाइन कर सकते हैं आप, अदर स्टेट के भी इसमें ऑनलाइन कर सकते हैं, पर ये थोड़ी सी बात आपको ध्यान रखनी होगी। हमने क्वालिफिकेशन शिक्षक योग्यता की बात करी, उम्मीदवारों के पास इंजीनियरिंग जो इंजीनियरिंग के अनुसार बीटेक वगैरह है उस और ट्रेड है आपकी, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। आगे इसके अंदर डिप्लोमा वाले स्टूडेंट ग्रेजुएट और डिप्लोमा होना जरूरी है। डिप्लोमा की हमने बात कर ली, पोस्टों की हमने बात कर ली, तो I hope कि आप अच्छे से समझ पाए होंगे, क्योंकि पोस्ट उन्हीं के अनुसार है जिनकी ट्रेड होगी और साथ ही उसके सामने लिखा हुआ है कि डिप्लोमा भी होना ज़रूरी है।
और हमने इसकी आयु सीमा की बात की है तो दोस्तों आयु सीमा भी आप इसे देख सकते हैं 18 से 40 वर्ष वाले छात्र छात्राएं इसमें आवेदन करेंगे। अब मैं थोड़ा सा आपको इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन दिखा दूं जिससे आपकी शंकाएं और ख़त्म हो जाएगी और आप इसके बारे में जानकारी ले पाएंगे। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे सूचना और अधिसूचना के अनुसार यहाँ पे बात करें हम तो राजस्थान कर्मचारी चयन आयोग बोर्ड जयपुर, जो ये दुर्गापुरा जयपुर से पारित किया गया है और ये करीबन 13 फरवरी को ही जारी हुआ था। ये नोटिफिकेशन कल ही आप लोगों के लिए जारी हुआ था। इसमें सार्वजनिक निर्माण विभाग के लिए राजस्थान अधीन अभियांत्रिक भवन द्वारा एवं पद शाखा के अनुसार भर्ती निकाली गई है। तो आपको जल विभाग और या वाटर बॉक्स के अनुसार ये भर्ती निकली हुई है और जल संसाधन विभाग और वाटर बॉक्स के अनुसार ये भर्ती निकली, जिसमें जेई जूनियर इंजीनियरिंग की पोस्टें निर्धारित की गई है। तो दोस्तों जल विभाग की भर्ती है और काफ़ी अच्छी भर्ती है। कनिष्ठ विभाग में से गैर अधिसूचना और सॉरी अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित क्षेत्र के अनुसार यहाँ पे पोस्टें देख सकते हैं। कनिष्ठ अभिनियम सिविल डिप्लोमा ग्रेजुएट सारी पोस्टें इसमें फिर से एक बार चर्चा की गई है, जैसे हमने बताया है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ से भी देख सकते हैं। रिक्त पदों का विवरण और इसके बारे में जानकारी आप यहाँ से भी प्राप्त कर सकते हैं। परीक्षा शुल्क की बात हम करें तो परीक्षा शुल्क की यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। सारा डाटा वैसा ही हमने यहाँ पे बताया है आपको जो इसके नोटिफिकेशन में दिया हुआ है। तो दोस्तों ये थी इसकी पूरी जानकारी और इसके बारे में पूरी अपडेट। अभी इसके बारे में सिलेबस होगा तो हम ज़रूर बताएंगे और आवेदन कैसे होगा 4 मार्च को फिर से हम इसके ऊपर एक बार चर्चा करेंगे। जब तक आप तैयारी में जुट जाएं और आपकी ज़्यादातर इसमें डिमांड वाटर बॉक्स की है तो अपनी क्वालिफिकेशन के अनुसार इसमें तैयारी करें। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतने। अगली बार न्यू भर्ती के साथ शुरुआत करेंगे। जब तक आप हमारे vacancy era education से जुड़े रहें, ऐसे ही देखते रहें। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखें, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।